ये देखिए, है ना, बहुत ही क्रीमी, बहुत ही फ्लफ़ी और बहुत ही टेस्टी ये मिठाई। तो हेलो फ्रेंड, मैं हूँ ANISHA, COOK WITHANISHA में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ amrakhand की रेसिपी, जिसे आम shrikhand भी कहते हैं। तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसानी से ये डिजर्ट बन के तैयार होता है। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो चलिए हम बनाते हैं हमारा shrikhand, जो कि मैं आज आम से बनाने वाली हूँ। तो इसे amrakhand भी बोलते हैं। तो इसके लिए यहाँ मैंने ले लिया है दही, जो मैंने घर में ही जमाया था, वही दही है ये। घर में जमाए दही का ये अच्छा बनता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनता है ये। तो इस तरह से इसका हमें जितना भी पानी है उसको आराम आराम से निकाल देना है, ताकि इसमें ज़रा सा भी पानी ना रहे। तो जितना ये पानी अच्छे से निकल जाएगा इसका, इतना ही ये अच्छा बनता है और एकदम पनीर के जैसा ये टेक्सचर हो जाएगा इसका। तो इस तरह देखिए, इसका मैंने सारा पानी निकाल दिया है और ये जो पानी है इसको हम करी बनाने में यूज कर सकते हैं। और इसके ऊपर से अभी मैं थोड़ी देर के लिए, आधा एक घंटा के लिए वेट रख दूंगी, जैसे हम पनीर बनाने में रखते हैं ना, उसी तरह से, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तो ये देखिए, ये हमारा हंकड़ तैयार हो चुका है। तो इसको अभी मैं एक बोल में निकाल रही हूँ, लेकिन इसे मैं मिट्टी के बर्तन में जो है आधा घंटा के लिए रख दूंगी, जिससे मिट्टी का बर्तन इसका पूरा पानी सोख लेगा अच्छे से। तो चलिए अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो इसके लिए यहाँ मैंने ले लिया है एक आम, और आम को हम छील लेंगे, क्योंकि आज मैं बना रही हूँ आम shrikhand. तो इसके लिए हमें आम की ज़रूरत होती है। तो यहाँ मैंने आम ले लिया है और इसको जो है हम रफली चॉप कर लेंगे, क्योंकि इसे हमें ग्राइंड करना है। तो इसलिए इसको रफली चॉप कर लिया है मैंने और इसको ग्राइंडर में डाल देती हूँ, ग्राइंडर जार में। और इसी के साथ मैं यहाँ दो टेबल स्पून चीनी डाल रही हूँ। आप चीनी अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, आप चीनी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ चीनी एक साथ ही पीस लेती हूँ इसी में। तो ये देखिए हमारा तैयार हो चुका है। और ये देखिए मिट्टी के बर्तन में रखने से जो दही है ना, उसका सारा पानी और जो भी थोड़ा सा बचा था वो सब मिट्टी का बर्तन जो है वो एब्जॉर्ब कर चुका है। और ये कितना अच्छा हमारा हंकट तैयार हो चुका है। तो इसको हम एक बोल में निकाल लेंगे और इसको अच्छे से फेंट लेंगे। आप चाहें तो इसको हाथ से या विस्कर से भी फेंट सकते हैं। बहुत ही फ्लफी इसको हमें बनाना है। इस तरह से हमें फेंटते हुए इसको तो यहाँ मैं इसको अच्छे से फेंट रही हूँ ताकि ये फ्लफ़ी बन सके। जिस तरह हम क्रीम को फ्लफ़ी बनाते हैं उसी तरह हमें इसको भी, ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आ गया ना इसका, ये देखिए कितना फ्लफ़ी हो चुका है ये। तो इसी स्टेज पे इसमें मैंने जो आम पीस के रखा था वो ऐड कर दूँगी। तो यहाँ मैंने आम को ऐड कर दिया है इसमें। आम और चीनी मैंने साथ में ही पीस लिया था, तो ऊपर से हमें चीनी डालने की ज़रूरत नहीं है। आप जो है चीनी का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं, केसर डाल सकते हैं। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आ गया ना इसका। थोड़ा सा और इसे मैं फेंट लूँगी, बहुत ही अच्छा इसका टेक्सचर हो चुका है। अब मैं इसको बोल में निकाल लेती हूँ, क्योंकि इसे हमें चिल्ड सर्व करना होता है। तो इसको मैं फ्रिज में रखूँगी थोड़ी देर के लिए। थोड़ी देर के लिए मतलब एक दो घंटे के लिए इसको फ्रिज में रखना है। और इसके ऊपर से मैं जो है थोड़े से चॉप्ड mango डाल रही हूँ ताकि ये और थोड़ा सा अच्छा लगे। तो ये देखिए इस तरह से, और इसको मैंने दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था। तो यहाँ मैं निकाल रही हूँ इसको। ये देखिए इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा क्रीमी और बहुत ही सॉफ्ट बन के ये तैयार हुआ है। बहुत अच्छा लगता है ये खाने में भी। ये देखिए इसका टेक्सचर मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितना अच्छा है, लग रहा है ना क्रीम के जैसे। तो जितना ही इसको फेंटेंगे ना दही को हम, उतना ही अच्छा टेक्सचर इसका तैयार होता है। तो ये बन के तैयार हो चुका है हमारा आम shrikhand. तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। और जो मेरी रेसिपी है उसको शेयर करें दोस्तों के साथ और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ, घर में सबके साथ ज़रूर से शेयर करें। तो thank you for watching my video. जय माता दी।